Hi friends, welcome back to my channel Helpi Neha. Pre schools में एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं। बहुत से पेरेंट्स अपने मनपसंद स्कूल में अपने बच्चों का एडमिशन कराना चाहते होंगे, बट उनके मन में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होंगे कि पता नहीं बच्चों से क्या वहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाएगा या जो पूछा जाएगा बच्चे उसका जवाब दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे। तो अगर आप भी अपने बच्चे का एडमिशन नर्सरी या एलकेजी में कराना चाहते हो, अपने मनपसंद स्कूल में कराना चाहते हो, तो आज का वीडियो इसी टॉपिक पे है कि नर्सरी एडमिशन की तैयारी बच्चे को कैसे कराएं, जिससे कि आप अपने मनपसंद स्कूल में अपने बच्चे का एडमिशन करा पाओ। आपका भी घर में कोई बच्चा है जिसका आप नर्सरी में एडमिशन कराना चाहते हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। और अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मुझसे इंस्टाग्राम में पूछ सकते हो, जहाँ पे आपको तुरंत उसका जवाब मिल सकता है। तो अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। और हाँ, अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हो, फर्स्ट टाइम देख रहे हो, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो आइए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, मोस्टली जो इस एज में बच्चों का एडमिशन होता है तो जो अच्छे स्कूल्स होते हैं वहाँ पे रिटर्न कम पूछा जाता है, ओरल ही ज़्यादा पूछते हैं। मतलब ये नहीं कि वो लिखने के लिए दे देंगे, वो थोड़ा कम ही लेते हैं, लेकिन वहाँ पे ओरल पूछते हैं। ओरल में जो बेसिक मैनर्स होते हैं, जनरल अवेयरनेस होती है, वो बच्चे से ज़्यादा पूछते हैं। जैसे कि बच्चे को अपना नाम पता होना चाहिए, अपनी एज पता होनी चाहिए, पेरेंट्स का नाम पता होना चाहिए, वो गर्ल है या बॉय है वो पता न होना चाहिए, उसका फेवरेट कलर कौन सा है, फेवरेट गेम कौन सा है, कुछ इस तरह के क्वेश्चन बच्चों से पूछे जाते हैं। तो बहुत ही सिंपल सिंपल बच्चे को अपने खुद के बारे में पता होना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें बच्चों से पूछ सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें अब बच्चों को कैसे सिखाएंगे? रोज वही बात करेंगे, बार बार उससे नाम पूछेंगे और उससे इस तरह के क्वेश्चन पूछेंगे बेसिक मैनर्स के, तो बच्चे को वहाँ बताने में भी हेजिटेशन नहीं होगी और वो आसानी से वो सारी बातें बता देगा। क्योंकि रोज़ अगर आप उसके क्वेश्चन पूछने की आदत डालोगे तभी वो उसमें ये स्किल डेवलप होगी और वो बच्चे को वहाँ पर हेजिटेशन बिल्कुल नहीं होगी। दूसरा है कि बच्चा कितना इंस्ट्रक्शन को फॉलो कर रहा है। इंस्ट्रक्शन फॉलो करने का मतलब होता है कि अगर कोई भी काम उससे बोला गया है तो उस चीज़ को कितना समझ रहा है। तो इस तरीके से बच्चे को क्या दे सकते हैं, जैसे बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स दे सकते हैं, उनको सॉर्ट करने के लिए बोल सकते हैं, या कभी-कभी बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स मिला देंगे और बोलेंगे कि इसमें बिग और स्मॉल इनको अलग-अलग करो। तो जो भी वो इंस्ट्रक्शन बोल रहे हैं तो बच्चा उसको कितना रिसीव कर रहा है या कितना फॉलो कर रहा है, तो ये आप अपने घर में स्टार्ट कर सकते हो। जैसे आप बोल सकते हो कि ये ग्लास को उधर रख के आओ या ये टॉय को उधर रख के आओ। तो बच्चा अगर ये सारी चीज़ें घर में सीखता है तो वहाँ पर भी उसको जो टीचर कहेगी या जो भी उससे इंटरव्यू में पूछा जाएगा उसको वहाँ पे बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके बाद अगला है बेसिक मैनर्स। बेसिक मैनर्स में जो जनरल एटिकेट्स होते हैं, जैसे कि जैसे ही बच्चा जाता है तो जो भी टाइम हुआ है उसके अकॉर्डिंग उसको गुड मॉर्निंग या गुड आफ्टरनून ये बोलना।
और अगर टीचर उससे कुछ भी बोल रही है तो आप उसको सॉरी प्लीज़ कहना बच्चे को सिखाओ। ये सारी चीज़ें आप घर पे ही बोलना उसको स्टार्ट करना सिखा सकते हैं। और अगर जैसे कभी इंटरव्यू होता है तो जो टीचर्स होते हैं तो वो कभी टॉफ़ी दे देते हैं, चॉकलेट्स दे देते हैं, तो बच्चे को थैंक यू बोलना ज़रूर आना चाहिए। तो ये कुछ जो मैजिकल वर्ड्स आपने सुने होंगे, sorry, please and thank you, ये सारी चीज़ें बच्चों को ज़रूर आनी चाहिए क्योंकि बेसिक मैनर्स में वो यही देखते हैं। और इसके साथ ही जो good morning, good afternoon, good evening, ये सारी जो टर्म्स हैं या जो बेसिक अवेयरनेस है, ये भी बच्चे को ज़रूर आनी चाहिए। तो आप एडमिशन तो जब करा रहे हो, लेकिन शुरू से ही बच्चों में ये हैबिट डेवलप करो, ये सारी बातें डेवलप करो कि बच्चे को कोई भी हेजिटेशन वहाँ पे ना हो और अपने आप जाते ही बच्चा हेलो, गुड मॉर्निंग ये सारी चीज़ें बोलने लगे। इसके बाद अगला क्या देखते हैं कि बच्चे में कितना लैंग्वेज डेवलपमेंट हुआ है, मतलब है कि कितना कन्वर्सेशन वो आपसे कर रहा है। तो इसमें वो कुछ इस तरह से पूछ सकते हैं कि तुम्हारा फेवरेट कलर क्या है, या तुम्हारा फेवरेट फूड क्या है, या तुम्हारा फेवरेट गेम क्या है, या तुम्हें क्या करना अच्छा लगता है। तो बच्चा अगर उसका रिप्लाई कर रहा है तो वो बस यही देखते हैं कि उस एज तक बच्चे का लैंग्वेज डेवलपमेंट कितना हो चुका होता है। तो उसमें वो कुछ भी बच्चे से छोटे-छोटे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं या उसका कोई भी मनपसंद चीज़ के बारे में पूछ सकते हैं। तो बच्चे को थोड़ा आप घर से ही बोलना ट्राई करिए जिससे कि बच्चे को वहाँ पे भी कोई दिक्कत ना आए। पूछने से पहले ही या उनके पूछने के बाद बच्चा ईजिली जवाब दे सके। और कुछ कलर एंड शेप्स के बारे में भी पूछ सकते हैं। अगर आप बच्चे को इस तरह से रटाओगे ये कलर लाल है, ये पीला है, तो वो ऐसे नहीं जान पाएगा। आप ऑब्जेक्ट लेके बताइए, जैसे कि उसका कोई फेवरेट टॉय है तो बताइए दिस इज़ रेड कलर या ये लाल कलर है, या किसी फ्रूट को लेके बताइए कि ये येलो कलर है, जिससे बच्चे को और उसी जो कलर है उसी कलर की काफ़ी और भी चीज़ें दिखाइए जिससे कि बच्चे को वो जो कलर है वो दिमाग में बैठ जाए। और इसी तरह से जो शेप्स हैं वो भी बच्चे को कि ये सर्कल है, जैसे आप बॉल दिखा सकते हो, ट्रायंगल है, रेक्टेंगल है, तो कलर एंड शेप्स के बारे में भी बच्चे से पूछ सकते हैं। पार्ट्स ऑफ बॉडी नेम भी बच्चे से पूछे जा सकते हैं। तो ये तो आप घर पे ही, जैसे बच्चा थोड़ा बड़ा होता है तो उससे आप घर पे ही पूछिए where is your nose, where is your tongue, तो ये सारे क्वेश्चंस भी वहाँ पे पूछ सकते हैं। बच्चे से पार्ट ऑफ बॉडी नेम भी आप उनको जो जर्नल वाले हैं वो सारे उनको बताइए। इसके बाद कुछ पोएम्स भी पूछते हैं, जैसे कि कुछ बेसिक, जैसे हिंदी में आप बच्चे को कोई भी, जैसे मछली जल की रानी है, या इंग्लिश में जो बहुत ही कॉमन है जैसे जॉनी जॉनी या ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, तो एक दो पोएम्स या राइम्स भी बच्चे को बताइए जिससे कि अगर वो पूछें तो आप उनको बच्चा मतलब बता सके। तो आप घर पे ही उसकी प्रैक्टिस कराइए, कोई भी जो बहुत ही नॉर्मल हो, दो लाइन की चार लाइन की हिंदी और इंग्लिश में, जिससे कि अगर वो पूछें तो वहाँ पे बच्चा बता सके। और हाँ, यहाँ पे मैं आपसे ये कहूँगी कि आप जब भी बच्चे को पोएम या राइम सिखाएं तो अपना बॉडी पोस्चर के साथ बताइए, जिससे बच्चे को लर्न रहे, रटे ना और वो इंजॉय भी कर सके। और रिटर्न में तो बच्चों से बहुत ज़्यादा नहीं पूछते हैं, लेकिन हाँ कलरिंग करने के लिए दे सकते हैं। कलरिंग करने के लिए इसलिए जिससे कि वो ये देखते हैं कि बच्चे की जो फाइन मोटर स्किल है वो कितनी डेवलप हो चुकी है। तो आप कलरिंग करना भी बच्चे को क्रेयॉन से सिखाइए, आप उसको डायरेक्ट पेंसिल मत दीजिए क्योंकि अभी बच्चे की फाइन मोटर स्किल डेवलप नहीं हुई होती हैं पूरी, तो आप उसको क्रेयॉन से कलर करना भी सिखाइए। वो जैसे भी कर रहा है उसकी कोई टेंशन मत लीजिए, बस उसको थोड़ा करना आना चाहिए।
तो फ्रेंड्स ये थे कुछ ऐसे टिप्स जिसको अगर आप फॉलो करते हो तो आप कहीं भी अगर नर्सरी में अपने बच्चे का एडमिशन कराना चाहते हो किसी भी अच्छे स्कूल में तो आपका बच्चा इजीली क्लियर कर लेगा। क्योंकि स्कूल्स वालों की भी ये प्रॉब्लम रहती है कि हज़ारों फॉर्म्स में उनको सिर्फ 35 से 40 बच्चे ही लेने होते हैं, तो वो भी यही सारे क्राइटेरिया फॉलो करते हैं और यही सारी चीज़ें बच्चों में देखते हैं। तो अगर आप बच्चे को स्टार्टिंग से घर में ही ये सारी चीज़ें आदत डालेंगी, बच्चे को सोशलाइज करवाएंगी, उससे बातें करेंगी, तो वहाँ भी उसको जाकर इंटरव्यू देने में या एग्ज़ाम देने में कोई भी परेशानी नहीं आएगी। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा और अपने बच्चों को ये सारे टिप्स फॉलो कराइए जिससे कि आपके बच्चे का आप जहाँ भी एडमिशन चाहते हो वहाँ पे हो जाए। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching, bye bye.